प्रभु स्री राम लड़ा अपने भव्य और दिव्य मंदिर में पांच सदी के बाद पुना विराजमान हो चुके हैं। प्रभु स्री राम लड़ा अपने भव्य और दिव्य मंदिर में पांच सदी के बाद पुना विराजमान हो चुके हैं। हर राम भक्त हर सनातन धर्मावलंबी इस घटना से प्रपुल्ली थे और भारत को इस दिन की प्रतिक्सा सदीयों से थी। भाविभौर करने वाला अस्चन आज युद्या में देखा जा सकता है। 22 जन्वरी को भी और 23 जन्वरी को भी हम लोगों ने देखा था पुरे देश वर से आई वे सरधालू जो जहां से भी आया। क्या भावना ही थी और किस रूप में उमरती भी दिखाई दे रही है। दर्चनों पेडियां चली गएं। एक ही कामना के साथ एक ही तमन्ना थी। कि अयोध्या में प्रभू फिर से अपनी मंदिर में विराजमान हो जाएं। उसका भब्यमंदिर बन जाएं। कि तो प्रतिक्सा और संघर से निरंतर जारी रहा। सिराम जन्भू में संभत और विश्व में ऐसा एक अनोखा प्रकन रहा है। जहां बोसंक्यक समाज को अपने ही आराध्य के लिए उनकी जन्मस्थली पर मंदिर निर्मान के लिए सदियों तक प्रतिक्सा करनी पड़ी। संघर्स करना पड़ा। हर अस्तर पर इस लड़ाई को लड़ने के लिए तयार होना पड़ा। संतों के अस्तर पर बेरागियों ने पुजारियों नागाओं ने निहंगों ने बुद्धी जीवियों ने राजनेताओं ने बनवासियों ने और समाज के हर तपके ने जाति पाति विचार दर्सन पूजा पत्तती से ओपर उठ करके रामकाज के लिए अपने आपको सर्ग किया और अंततह वसुभ आउसर आही गया जब कोटी कोटी सरातनी आस्तावानों के त्याग और तपको पूरता प्राप्त हुई आज हर सरधालू की आत्मा प्रफुली थे और इस बाद से भी पुरवजों की साधना को सिद्धी में बदलने के लिए और मंदिर बनाने का जो संकल पता और जहां संकल पता मंदिर वहीं पे बना है इसके लिए भी भारतिय जंता पार्टी का ये रास्ते महादिवेशन उनका स्वागत करता राधार बेक्ते करता है